बिसमिल्लायर रुहमान रुरहीम, अस्लाम लिल्कुम फिर्ण्स, दा अलाइट स्कूल, टेबल कॉंटेंट ओनलाइन विद कम्प्यूटर, क्लास वन, लेक्चर निम्बर फाइफ, दिस इस यूर बुक टाइटल, यूनिट निम्बर फाइफ, यूज़ अफ़ कम्प्यूट टॉपिक, एक्सरसाइज, पेज 44, आप पेज 44 आप ओपन करेंगे, उसमें हम क्वेस्टन नमबर जो है, वो डी, पार्ट टी करेंगे हम, ए, बी और सी हमने कर लिया था, ए में हमारे पस मुल्टिकल चॉइस क्वेस्टन थे, ब्लैंक्स थी, एंड हमारे पस टूफ वाल्स हमने सॉल्ब कर ली है, अब आपके पास आजाता है पार्ट डी, जो के आपके बुक पे गिवन हैं क्वेस्टन, आपने जस्ट उनके आंसर्स राइट करने हैं, नीड एंड क्लीन करने हैं, और आपने ये काम अपना बुक पे ही करना है, फॉर्स तर राइट राइट थे न क्वेटर, सेकिंड है, राइट दे नेम्स आफ ये तू फेवरिट गेम, अब आप अपनी मर्जी से यहाँ पे फेवरिट गेम्स लिख सकते हैं, यहाँ पे मैंने लिखा है, फुट बॉल और भी लिख सकते हैं, हौकी लिख सकते हैं, अब जो भी आप चाहें, आप इसके अब आप इसके लावा कोई भी लिख सकते हैं, आप जो भी देखते हैं, कार्टून जो आपके फेवरिट कार्टून से उनके नेम आप यहाँ पे राइट कर सकते हैं, फूर्थ नेम्स प्लेस वेर मनी इस कैप्ट सेफ कहरे हैं, कि आपने उस जगा का नाम बताना है, प्ल करवाते हैं नीए टीक है डिपॉजट कर वाते हैं हहा पर हमानेमनी सेव रहती जब चाहते हैं हम उसको हम विड्रॉख कर वा लेते हैं निकल वा लेते हैं ठीक है प्ले करते हैं, music listen करते हैं, cartoons and movies watch करते हैं और drawing sum जो है वो बनाते हैं, इसके लावब फर्दर भी हम काम कर सकते हैं, इसमें solve करते हैं हम sums को यह नि बहुत से हम काम इसमें कर सकते हैं अब आपके पास एक work sheet है जो के आपने अपने register पर solve करनी है work sheet है आपके पास, look at the following activities and complete the sentence अब आपने activity देखनी है कि इसमें क्या activity हो रही है, आपने वो blank just solve करके बतानी है first time, Mr. Rajvi is dash for customer, booking tickets, आप देको यहाँ पे वो tickets booking कर रहा है doctor is dash of a patient, doctor क्या कर रहा है, diagnosing a disease, वो disease को find out कर रहा है यहाँ पे computer use करके, यह आपको नजर आ रहा होगा picture में third, Ahmed is dash on the computer, Ahmed क्या कर रहा है computer में, playing a game, game play कर रहा है यह आपने अपने register पर करना है, question answers आपने अपने book पर ही solve करने है और यही आपका homework है, write question answers and work sheet, question answers आपने अपने book पर solve करने है और work sheet आपने अपने register पर need and clean आपने solve करने है अपने आपने अपने इघक है